नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल web kutumb पर। आज आ, हमारे साथ arvind mishra ji मौजूद हैं जो कि भागवताचार्य हैं, श्रीमद भागवत कथा का वाचन करते हैं। मेरे ग्राम ata में इन्होंने श्रीमद भागवत कथा संपन्न की। हमने सोचा ये एक खास अवसर है और इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए। आ, कुछ सवाल जो हमारे आपके मन में होते हैं वो महाराज से पूछेंगे। ख़ास तौर से मेरे मन में कई तरह के सवाल आते हैं धर्म को लेकर, श्रीमद भागवत कथा को लेकर या भगवान को लेकर, तो महाराज जी से उनका हल जानने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरू करते हैं, महाराज जी से बातचीत करते हैं। महाराज, आपका स्वागत है हमारे चैनल web kutumb पर।
Thank you बहुत बहुत आपके परिवार को, आपके चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद।
महाराज जी, सबसे पहला सवाल हमारा यही है कि श्रीमद भागवत कथा का मतलब लगभग हर जगह वाचन होता है, लोग खूब सुनते हैं, हमेशा से सुनी जा रही, कही जा रही है। वहीं एक वर्ग ऐसा है जो श्रीमद भागवत कथा को आ, कहता है कि जो उसमें लिखा है वैसा कुछ है नहीं। मतलब यहाँ तक कहते हैं कुछ लोग कि झूठ का पुलिंदा है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो मतलब नॉर्मल नहीं लगती हैं। आप क्या कहेंगे इस बारे में?
वैसे जो कुछ लिखा है संत महात्माओं वेद पुराणों में, वो सब सत्य है।
हाँ।
अब ना मानने की बात तो अब जो संसार में है, हर प्रकार के व्यक्ति भी होते हैं। अब जैसे कि हमें वेद की श्रुतियाँ बताती कि हमारे में ऐसा लिखा है, क्योंकि वेद माता ने बताया, हम भी उस पर विश्वास करते हैं।
हाँ। हाँ।
जैसे हमारी माँ ने बताया कि जो तुम्हारे पिता हैं, हमें विश्वास कर लिया।
हाँ।
क्या वास्तविक माँ सत्य बोल रही है क्या? हम माँ को भी झूठ बोल सकते हैं। अगर हम वेद को झूठ बोले तो माँ को सोचते कि माँ भी झूठ बोल रही है कि जो तुम्हारे पिता नहीं है, जब वो कहते कि हैं तो हैं। तो जैसे हम अपनी माँ के पर विश्वास करते हैं, ऐसी वेद माता जिससे हमारा सारे ग्रंथ निकले, श्रीमद् भागवत सत्रह पुराण निकले हैं, उनके द्वारा हमें मालूम होता है कि हमारा धर्म क्या है, हमको क्या करना चाहिए, परमात्मा को कैसे प्राप्त किया जाए। परमात्मा तो सर्वत्र है, हरि व्यापक सर्वत्र समाना, प्रेम से प्रकट में हुई मैं जाना। जब परमात्मा प्रेम से प्रकट होया जा सकता है, लेकिन अब सोचो प्रज्ञा चक्षु नहीं है, माने ज्ञान का नेत्र नहीं है, और हम इन काम के नेत्रों से, माया के नेत्रों से परमात्मा को देखना चाहे तो नहीं देख सकते हैं, जब तक प्रज्ञा चक्षु ना हो।
हम्म। मतलब माया के नेत्रों से नहीं देख सकते हैं, अं, अंदरूनी नेत्र चाहिए, आध्यात्मिक दृष्टि चाहिए।
हाँ हाँ
हम ये देखते हैं कि भगवान shri krishna का जो श्रीमद भागवत कथा उन पे आधारित है, भगवान shri krishna के हमें कई पहलू नजर आते हैं।
जी जी
एक पहलू उनका ये है कि वो योगी हैं और एक बड़े राजनीतिज्ञ हैं, हैं?
जी जी।
मतलब उनके जैसे राजनीतिक होना आज भी मतलब जो आधुनिक इंस्टीट्यूट है ये पढ़ाया जाता है कि भगवान shri krishna किस तरह के राजनीतिज्ञ थे और किस तरह से मतलब प्लानर थे, योजना बनाते थे, तो वो सिखाया जाता है आज की पीढ़ी को।
मतलब एक तो उनका नॉर्मल पहलू नज़र आता है कि एक आदमी है वो इस तरह से काम करता है। एक पहलू उनका ये है कि चमत्कारिक पहलू है कि वो उनकी ऐ, ऐसी लीलाएं हैं, मतलब वो मानव रूप में है लेकिन लीलाएं उनकी एकदम हतप्रभ करने वाली हैं। तो इस पे सवाल उठता है कि वास्तव में ऐसा था, वास्तव में वो इस तरह से मतलब करते थे या वो मतलब एक आदमी की तरह ही सारी चीज़ें करते थे?
हमारे प्रभु जब मानव बन के आए हैं, मनुष्य का रूप धारण किया है, तो अलौकिक शक्ति तो उनमें थी।
हाँ, हाँ,
ऐसा तो नहीं है कि मानव बन के तो मानव शक्ति हो जाए, अलौकिक शक्ति थी, लेकिन अपनी शक्ति को छुपाते हुए भी वो बाल लीला कर रहे थे, जैसे माखन चोरी लीला।
हाँ, हाँ, हाँ,
माखन चोरी प्रभु ने हमारे प्रभु ने लीला की है।
हाँ,
अब इसका मतलब ये नहीं कि हमारे प्रभु चोर हैं। उस समय एक कुप्रथा थी कि दूध दही को बेचा जाता था और हमारे प्रभु सोचते थे अगर दूध दही रत्न है, अगर इसे बेचा जाएगा तो हम बच्चे जो हैं वो क्या करेंगे, ये कुप्रथा चलती रहेगी।
हाँ, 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 हाँ,
बोले तो ऐसा करो कि दूध दही एकत्रित ही ना होने दो।
हाँ,
जब दूध दही एकत्रित होने लगा तो उन्होंने अपनी टोली बनाई जिसको वो माखन को खा करके और बर्तन को भी तोड़ देते थे। इसलिए इस कुप्रथा को मेटने के लिए कि दूध दही रत्न होता है, ये खाने की वस्तु है, यथार्थ उससे व्यापार नहीं किया जाता है।
हाँ,
हाँ, जितना अपना ज़रूरत उतना व्यापार तो किया जा सकता है।
हाँ,
ऐसा नहीं है कि अगर दस किलो दूध हो रहा है तो दस किलो दूध का ही व्यापार हो जाए, बच्चे भूखे मर जाए।
हाँ।
इस कुप्रथा को रोकने के लिए हमारे प्रभु ने माखन चोरी लीला करके बता दिया कि कनो प्रभु को इसे बता दिया कि माखन चोरी लीला करने से कि एक कुप्रथा मिट जाए, रत्न है इनको मिट जाना जाए।
ठीक, ये एक अच्छा उदाहरण है। कई बार shri krishna जी की जो लीलाएं हैं, कई साधु महात्मा या भगवताचार्य जो हैं उनका बखान करते हैं अपने तरीके से। कहीं ऐसा तो नहीं कि मतलब भगवान shri krishna कर सारी चीज़ें मतलब एक आदमी की, एक मतलब आम आदमी की तरह ही रहते, लेकिन उनको बढ़ा चढ़ा कर लिख दिया हो, बता दिया हो।
वैसे ऐसा तो ग्रंथों में नहीं लिखा है, जो प्रभु ने किया है वही लीलाएं हैं।
हाँ, हाँ,
एक ग्रंथ नहीं, अगर हाँ एक ग्रंथ में बढ़ा के लिख दिया होता है, अगर दूसरी ग्रंथ को उठा दे तो वही कथा उसमें भी मिलती है।
हाँ,
तो अगर एक ग्रंथ से अलग ग्रंथ में कोई कथा में विपरीतता दिखाई देती तो तो होता कि एक वक्ता ने ज़्यादा लिख दिया हो, एक राइटर ने ज़्यादा लिख दिया होगा, एक हमारे कवि ने ज़्यादा लिख दिया होगा।
हाँ,
लेकिन जब सारी कथाएं एक सी मिलती हैं तो उसमें तो ऐसा नहीं कि बढ़ा चला कर लिख दिया हो, जो लिखा है सत्य लिखा है।
हाँ। अच्छा, एक चीज़ मैं देख रहा था, ये ख़ास तौर से मेरे मन में ये सवाल कौन था, था कि जैसे मैं कई पौराणिक चीज़ें पढ़ता हूँ तो उनमें लोगों के जन्म के बारे में लिखा होता है कि फलाने का जन्म इस तरह से हुआ था। तो कई बार कई महापुरुषों के या कई लोगों के जन्म इस तरह से बताए गए हैं जो नॉर्मल नहीं लगते। मतलब अब जैसे कि मैं महर्षि वेद व्यास जी के बारे में पढ़ रहा था, तो उनका ही जन्म लें तो उनका बताते हैं कि माता सत्यवती उनको पार कराने गई ऋषि पाराशर को यमुना नदी से। उन्होंने उनसे याचना की हम आपसे पुत्र चाहते हैं। वो अचानक से उन्होंने एक माया जाल रचा और कुछ शर्तें थीं वो उनकी मानी और महर्षि वेदव्यास पैदा होते ही बड़े हो गए। मतलब कोई बच्चा पैदा होते ही बड़ा कैसे हो सकता है? या कई बार हम देखते हैं कि मछली के पेट से आदमी का जन्म हो गया। तो इस तरह की चीज़ें मतलब हकीकत, मतलब कितना हकीकत है, इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं क्या?
जी। जब दक्ष प्रजापति का शीत काट दिया गया और बकरे का शीत काट दिया तो क्या उस समय विज्ञान नहीं था? उस समय विज्ञान था। जो आज डॉक्टर पेट का ऑपरेशन करके अंतड़ियाँ निकाल लेते हैं या अपना हाथ लगाकर दूसरा हाथ लगा देते हैं, तो पहले भी विज्ञान था, पहले भी विज्ञान था। अब रही बात जो वेदव्यास की है, ये योगी पुरुष है। पाराशर ऋषि महाराज योग पुरुष थे। इनका तेज ओजस जो होता है शरीर का, ओजस इनने बरकरार बना कर रखा था अपने पास में। और ओजस में इतनी शक्ति होती है, जैसे आजकल हम अपना ओजस खो देते हैं, काम धंधा में पड़े हैं, काम कीड़ा में पड़े हैं, जिससे अपना ओजस जो तेज वो नष्ट हो जाता है।
हम्म। हम्म।
तो तेज के ही द्वारा उन्होंने सत्यवती मैया गर्भ धारण कराया, जिससे जब तेज अधिक होगा तो पुत्र तो बड़ा होगा, अब तेज कम होगा तो उससे पुत्र छोटा होगा, फिर बढ़ता धीमे धीमे।
नहीं, ये तो ये तो है।
तो हाँ।
कहने का मतलब एक नॉर्मल डिलीवरी होनी चाहिए ना, कि नॉर्मल तरीके से बच्चा छोटा पैदा होता है फिर धीरे धीरे बड़ा होता है, वो एकदम से बड़े हो गए। या कई बार हम देखते हैं कि दृष्टि मात्र से गर्भ धारण हो गया, तो ये संभव है दृष्टि मात्र से?
जी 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 जी। जब अपने शरीर में इतना ओजस भर जाता है ब्रह्मचारी रहने से, तपस्या करने से, कि अपने अंग अंग से वो ओजस छड़कने लगता है, दृष्टि भी छड़कने लगता है। अगर महापुरुष चाहे तो दृष्टि से क्या बनी उंगली छुआने से भी हो सकते हैं, देखने से हो सकते हैं, अपनी श्वास से भी कर सकते हैं, क्योंकि उतनी पर उतनी ऊर्जा शक्ति हो जाती है ना पुत्र पैदा करने की या संतान आगे बढ़ाने के लिए। लेकिन संत महात्मा ऐसा करते नहीं है। जब संसार में कोई आपत्ति ऐसी आती है जिससे अब संसार चलने वाला नहीं है, धर्म जाने वाला, तभी ऐसा संत करते हैं। अब जैसी राजा बैन की कथा सुन लो। राजा बैन एक दुष्ट आत्मा था। संतों ने उसे समझाया लेकिन नहीं समझा, बोले मैं ही ईश्वर हूँ। वो नहीं मानता था कि मैं ही ईश्वर हूँ, जो सर्वशक्तिवान वही ईश्वर है। और तो बहुत समझाया, अनाचार कर रहा था, तो हुंकार से उसे बंद, उसे विनाश कर दिया। अब संसार में चोर लौटे, बोले राजा कहाँ से आए? तो उसके शरीर का मंथन किया, जबकि दूध का मंथन करने से घी निकलता है, उसके शरीर के मंथन करने से एक पुरुष निकला जो उसकी सारी बुराई को लेकर निकला, जिसे निषाद कहा गया। उसके बाद फिर मंथन हुआ, तब अरुचि और महाराज पृथु उस बन गए। तो एक अंग से पुरुष के अंग का मंथन करने से पुरुष और नारी निकल सकती है, तो क्या ओजस वीर के द्वारा क्या गर्भदान नहीं हो सकता?
तो इस तरह की जो चमत्कारिक चीज़ें हैं ये मतलब एक युग मात्र के लिए ही हैं। जैसे मान लो सतयुग, द्वापर, त्रेता में ही ऐसी चीज़ें हो सकती हैं, या कलयुग में भी संभव है?
हाँ, ऐसा है। द्वापर सतयुग में तपस्या प्रधान थी, योग समाधि प्रधान थी।
अब कलयुग में उतनी समाधि योग करनी पड़ती है। हाँ, संत ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ संत नहीं है, समाधि नहीं लगाए, तपस्या नहीं कर रहे, उनके पास ही वो शक्ति है, लेकिन वो संत संसार में नहीं आते।
हम्म।
वो संसार में संत नहीं आते, घूमते नहीं है, दाढ़ी लगा के गाड़ियों बैठ करके घूमते नहीं है।
हम्म।
जो वास्तविक संत हैं, जिन्होंने तपस्या आज भी कर रहे हैं, वो तो कहीं वन में पड़े होंगे, बैठते होंगे, देखते होंगे। जैसी अपनी घटना बताएं, हम vrindavan में भटक गया था बंसीवट की ओर, तो एक संत महात्मा भटक गया था, मार्ग नहीं मिल रहा था, भूख भी लगी थी, हम चार पांच बच्चे थे, पांच बच्चे थे, तो एक गुफा से सांस आ रही थी, तो हमने भैया कोई अजगर है यहाँ पर ना जाओ, लेकिन हम लोगों ने देख लो अजगर कितना बड़ा होता।
हम्म। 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 हम्म।
तो देखे एक संत जी वहाँ पर बैठे थे, उनकी बलरी नीचे धरती में लग रही थी। हमने के बलरी, आंखों की जो बलरी है इतनी बढ़ चुकी थी, नीचे धरती में लटक रही थी।
मतलब बलरी मतलब? अच्छा ये हाँ हाँ।
हमने यार ये तो कोई संत महात्मा बैठे हैं।
हाँ।
हम पहुंचे, हमने प्रणाम किया उनको, तो उन्होंने अपने हाथों से बलरी को ऊपर किया, कुछ बोले नहीं है, इशारा किया।
हाँ।
तो हमने किया हमारे जब पूछ रहे भूख लगी, हमने कहा हमारा आज भूख तो लगी है। अंदर गए, लकड़ी जैसी कोई जड़ी लेके आए, इशारा किया कोई माचलियों से भूंज लो, तो हमने भूंजी तो वो लकड़ी सकलक कंधे जैसी मोटी मोटी हो गई, एक एक जड़ी नहीं खा पाई हम लोगों ने।
हम्म। हम्म।
पानी के लिए पूछा हमने, यार पानी क्या हो, तो उन्होंने इशारा किया इधर चले जाओ।
हम्म।
उधर गए, बढ़िया झरना का पानी मिला, पानी पी करके लौट के आ गए।
हम्म।
अब वो हमसे कहने लगे इशारे में जाइए जाइए बच्चों जाइए, हमारे इशारे में लिख देते थे जाइए। हम कहे नहीं महाराज, आप जैसे संत के दर्शन हो गए, अब संसार में क्या जाना। तब उन्होंने नीचे लिखा किसी की पूजा पाठ में अच्छे बच्चे विघ्न नहीं डालते, आप जाइए।
हम्म। हम्म।
मैं वहाँ से उनकी बात मान के लौट आया।
हम्म।
अपने गुरु से कहा, हमने गुरु ऐसे ऐसा दर्शन किया, बोले कोई संत की कृपा हुई तुम्हारे ऊपर, हमने अब सुबह फिर जाएंगे, बोले अब नहीं मिलेंगे, अब नहीं मिलेंगे। तो जहाँ से मैं वापस यमुना जी किनारे आया था, वहाँ पर झक्कर गाड़ के आया था कि अब मैं यहाँ से निकला था, उस मार्गे से हम आठ दस लोग गए, लेकिन उस संत का पता नहीं।
हम्म। हम्म।
ऐसे संत हैं, कब कहाँ बैठ जाएं, तपस्या कर लें, संसार में नहीं आते, कब किसी दृष्टि पड़ जाए। ऐसे संत आज भी है,
मतलब जो सतयुग के, द्वापर युग के, त्रेता युग के संत हैं जो वो आज भी मौजूद हैं लेकिन नज़र नहीं आते।
नजर नहीं आता।
और उनकी उम्र कई वर्ष हो सकती है।
कई वर्ष, कई वर्ष, हजारों वर्ष हो सकती है आज भी।
हाँ? कितना हो सकती है? आज भी? अच्छा।
जब अंदाज़ा लगाओ बलरी के बारे में मैंने नेत्रों से देखे, धरती में लगे थे, तो उम्र कितनी होगी उनकी?
हाँ। हाँ।
एक दो वर्ष तो होगी नहीं, हजारों वर्ष होगी ना।
अच्छा महाराज जी ये बताओ कि अ, <clears throat> जैसे कि भगवान को लेके, जैसे मेरे ही मन में कई बार आता है, मैं बड़ा आस्थावान व्यक्ति हूँ, लेकिन कई बार लगता है नहीं यार, मतलब आस्था डगमगा जाती, कई बार लगता है नहीं भगवान भगवान कुछ नहीं है, प्रकृति है, फिर कभी लगता है हाँ भगवान है, कभी नहीं है, मतलब हाँ ना वाला खेल है। और कई, मुझे लगता है कई लोगों के मन में ये होता है कि कभी उन्हें ईश्वर में श्रद्धा हो जाती है, कभी हट जाती है, कभी लगता है कि नहीं है कुछ भी। तो क्या है मतलब ईश्वर को हम कैसे महसूस करें? ईश्वर का दिखाई तो देता नहीं है, हम महसूस कैसे करें?
एक शिष्य संत के पास पहुंचा हमारे vrindavan में, हमारे गुरु बाबा के पास। उसने भी ये प्रश्न किया था कि अगर भगवान है तो हमें दिखाओ।
हमें दिखाओ। गुरु बाबा हमारे जरा नाग नागाधीश्वर थे, तो उन्होंने कहा बेटा ये देखने की वस्तु नहीं है, ये तो सिर्फ हृदय में अनुभव करने की वस्तु है। बोले हमें विश्वास नहीं है, दिखाओ दिखाओ। जब दो चार बार कहा तो हमारे गुरु बाबा ने उसके एक चांटा मार दिया, उसके चांटा मार दिया, वो रोने लगा। बोले तुमने अच्छे तोड़ दर्द हो रहा। तो हमारे गुरु बाबा बोले बेटा दर्द कहाँ हो रहा? बोले हम बोले हमको दिखाओ, हमको दिखाओ दर्द कहाँ हो रहा है। बोले यहाँ हो रहा। बोले हमको तो दिखाई नहीं दे रहा है, दिखाओ हमको दर्द कहाँ हो रहा है। जब उसने दर्द नहीं दिखाया, बोले ऐसे मेरा प्रभु है, अलग है, दिखाई नहीं देता है, लेकिन हाँ अगर प्रेम से प्रकट किया जाए तो आज भी परमात्मा आ सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है।
अच्छा, जैसे कि भगवान राम, भगवान कृष्ण या और भी इस तरह से जो भगवान हम कहते हैं ना, तो यही वास्तविक भगवान है या इनके ऊपर भी कोई है?
नहीं, परमात्मा ब्रह्म एक है, अपने अंशों से संसार में आता है, वो अपनी जगह स्थिर है। अंशों से संसार में अधर्म होने लगता है, sanatan dharm रसातल को जाता है, तो प्रभु अपनी शक्तियों को लेकर के अंशों से संसार में आते हैं और संसार का उस पाप से, उस अधर्म से उद्धार करके पुनः धर्म की स्थापना करते हैं। और आज भी ऐसा होता है। जी कहो कलयुग में द्वापर में ही आए, कलयुग में ना आए, कलयुग में भी परमात्मा आते हैं। हमारे अयोध्या में एक नास्तिक पहुंचा जो परमात्मा से विमुख था, कभी नाम नहीं लेता था, बहुत नास्तिक था। लेकिन जब मंदिर में पहुंचा तो वहाँ पर शोर हल्ला, आरती पूजा हो रही थी, उसे नींद नहीं आई। और जैसे तैसे दस ग्यारह बजे कीर्तन वगैरह बंद हुए, वो सोया कनक भवन के पास में। उस समय हुआ तो संघ चार बजे से बजने लगी। उसे गुस्सा आ गई, महाराज जी के पास आए, बोले जय क्या तू तू मैचे मचा रखी है, सोने नहीं दिया, क्या कर रहे हो? बोले भगवान को जगाया जा रहा बेटा। बोले भगवान क्या नहीं करता? बोले सब कुछ करता है, क्या नहीं करता है? परमात्मा के बिना तुम कुछ कर नहीं सकते, चल नहीं सकते, भोजन नहीं कर सकते। बोले अच्छा हम भोजन नहीं करें खिलाएगा? तो हमारे महाराज जी ने कहा, धर्मदास ने, कि हाँ सबको खिलाता है, अगर चींटी से सबको खिलाता है बेटा तुमको भी खिलाएगा। बोले मैं खाऊंगा नहीं। बोले फिर फिर उसके कृपा वो खिलाएगा। आज वो नाश्ते गया और अयोध्या नगरी के बाहर एक बट वृक्ष था, उस पर बैठ गया। बोले हम यहाँ पर कोई आएगा नहीं लेकर के, हम खाएंगे नहीं, फिर हम संत भगवान तुम्हारे भगवान ने भूखा मारा है। वहाँ पर बैठ गया। लेकिन उसके बाद प्रभु की कृपा, एक किसान की पत्नी रोटियां लेकर आई पति को। जब उसका पति नहीं मिला तो उसका नियम था वो रोटियां उसी बरगद से बांध देती थी। रोटियां बरगद से बांध दी, वो चल पची लगी अपने घर पे। इधर उसका किसान इतना कार्य में रहा कि दिन भर वो काम रोटियां खाने नहीं आ पाया कलेवा। अब वो ऊपर बैठा है, सोच रहा है कि भेज तो दिया है प्रभु ने, लेकिन हम खाएंगे नहीं। जब हाथी से नहीं खाए तो जबरदस्ती खिलाएगा। अब शाम होने लगी तो वहाँ से प्रभु कृपा से कुछ बदमाश निकले, एक की टार्च की रोशनी पड़ गई। बोले सरकार इसमें रोटियां बंधी हैं, खोलो छह रोटियां। तीन लोग थे, बोले भैया दो दो पड़ जाएं। उसमें जो मुख था वो बोला बोले ठहर जाओ, मार्ग में रोटियां कहाँ से आई? बोले किसी ने इसमें चाल की होगी, विष मिलाया होगा, बीच में टांग दी, अपन लोग खा लें, मर जाए, अपना सामान लेके चला जाए, देखो बांधने वाला ही होगा।
तो उन्होंने टाच लगी, ऊपर बैठे थे। बोले नीचे उतर के आओ, ये रोटी बांधी तुमने इसमें बिस्मिल्लाह। बोले हमने नहीं बांधी। बोले खा के दिखाओ। बोले हम रोटी नहीं खाएं और चाहे कुछ घोरा ले। तो उन्होंने चार छपियां मारी, अपने हाथ से उठाने का लगे। वो ही नास्तिक बहुत बड़े आस्तिक हुए और अपना एक दोहा लिख गए, अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। ये मलूका दास एक कलयुग में हुए, द्वापर त्रेता की बात नहीं, मलूका दास हुआ।
उनका नाम मलूका दास।
तो परमात्मा, हाँ।
अच्छा, नहीं, ये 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 अच्छा उदाहरण है। और आ, मैं मैं भी सोच रहा था ये कि जैसे कहा जाता है कि बिना उसकी मर्जी के पत्ता नहीं हिलता, लेकिन फिर ये कहा जाता है कि कर्म करना होता है, है? लेकिन क्या ऐसा है कि मतलब वास्तव में कि मतलब जैसे हमारे मन में कर्म कर्म भी अगर हमें करना है तो उसके लिए मन में एक विचार होना चाहिए कि ये करना है। तो विचार तो कहीं ना कहीं वहीं से प्रकट हो रहा है ना, कहीं से आ रहा है, तो या मान लें ईश्वर की कृपा से प्रकट हो रहा है। तो हर दुनिया में जितनी भी घटनाएं हो रही हैं उनके पीछे ईश्वर का ही हाथ है।
नहीं, ईश्वर का हाथ तो है, जिसमें से अपने पास में मन है वो बुद्धि है, मन है बुद्धि है। मन कहता है ऐसा करो, बुद्धि कहती नहीं ये गलत काम है, ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि आत्मा बुद्धि है, वो कहती है ऐसा गलत काम नहीं करो। लेकिन हम आत्मा की बात को निराकरण करके मन के द्वारा कर बैठते हैं, जो कि संसार में अधर्म हो जाता है, जिससे कि अधर्म होने से पाप बढ़ता है और पाप बढ़ने से तो संसार का उद्धार होता है। जी
लेकिन महाराज मन और आत्मा दोनों ही तो ईश्वर की देन है। मतलब विचार आ रहा है, आत्मा में आए चाहे मन में आए, आ तो रहा ईश्वर की अहेतु की कृपा से। तो जब ईश्वर की कृपा से आ रहा है तो कहीं ना कहीं उसी के वजह से सारी चीजें।
ये बात आपका प्रश्न बहुत अच्छा बेटा।
हाँ,
आत्मा एक स्वच्छंद है, उसके ऊपर किसी का कोई बस नहीं है, लेकिन मन पांच ज्ञानेंद्रियों से बटा हुआ है, चक्षु, स्रोत, घ्राण, ये अपने नियम इनके बीच में फंसा हुआ है।
हाँ, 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 हम्म,
तो मन इन्हीं के द्वारा ज़्यादा काम करेगा और आत्मा से उससे कोई मतलब नहीं है, वो तो अपना जो कहेगा सत्य कहेगा।
हम्म, हम्म,
और जब इंद्रियों से हमने अच्छा देखा और मन कह रहा है कि भैया इस अच्छी चीज़ को हम ले लें, आत्मा कह रही है यार गलत है, दूसरी की चीज़ है, लेकिन इंद्रियों से देखा, अब वो इंद्रियों का काम करेगा, क्योंकि अपनी इंद्रियों के बस में है वो मन, इसलिए मन के द्वारा हम लोग काम कर बैठते हैं।
हम्म।
आत्मा के द्वारा जो आत्मा से निकलती है उस काम पर ध्यान नहीं देते, उस पर ध्यान नहीं देते। उस पर ध्यान दें तो आज भी द्वापर सतयुग आज भी हो सकता है, लेकिन आजकल जैसी प्रवृत्ति हो रही तैसी प्रकृति हो रही है। प्रवृत्तियों के द्वारा प्रकृति बन रही है, जैसी प्रवृत्तियां बन रही है तैसी प्रकृति बन रही है।
लेकिन प्रवृत्ति प्रवृत्ति भी तो ईश्वर की देन है <laughs> जैसी बन रही है उस कहीं ना कहीं विचार उपज रहा है ना मन में।
जैसे प्रातःकाल हम उठे, आत्मा ने कही भैया चार बज गए उठ बैठो, प्रातःकाल हो गया। मैंने कहा यार क्या करना है यार, पर कहने और सो लो।
और अगर आत्मा की बात मान ले, हम उठ बैठे तो प्रातः काल का उठना बहुत अच्छा होता है। और मन ने कह दे क्या करने का काम, सो रहे सूर्योदय हो गए, दिन भर आलस रहेगा, क्योंकि हम मन को बात बात बैठे, आत्मा की बात बैठे। जबकि मन आत्मा दोनों है, लेकिन जो आत्मा है वो निरपेक्ष है, अजर अमर है और वही परमात्मा है। जिसे कहते हैं ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। अगर ऐसी माया प्रभु की ना होती तो ये संसार ही नहीं होता। बिन माया
अच्छा, अच्छा ये बताइए, जो ईश्वर है, आपने कहा एक परम ब्रह्म है, उसके बाद वो अपने अंशों में प्रकट होते हैं, तो परम ब्रह्म जो है वो एक साकार है, मतलब कि मतलब बहुत से लोग उसे निराकार मानते, क्या है मतलब?
ऐसी जिस ब्रह्म को बताया हमारे वेदों में वो तो निराकार है, जिसमें कहा गया है वेदों में निर्गति आकारो यस्मात्, जिसमें कोई आकार ना हो। लेकिन वो निराकार ब्रह्म जब साकारमय संसार बनाता है तो साकार रूप धारण करता है। वही निराकार ब्रह्म ब्रह्मा भी बनता है, विष्णु भी बनता है, शंकर भी, विराट पुरुष भी बनता है, और वो साकार बन करके तब संसार के संचालन करता है।
अच्छा ये बताइए कि हमारे धर्म में पुनर्जन्म का कॉन्सेप्ट है, पुनर्जन्म माना जाता है, कई लोग कई जगह नहीं माना जाता है, मतलब तो ये वास्तव में होता है पुनर्जन्म? मतलब और मतलब और फिर उन जैसे पुनर्जन्म होता है तो आदमी आदमी का जन्म लेता है, कुछ और ले लेता है?
ऐसा है, हमने जीवन में जो कर्म किए उनके अधीन हमें दूसरा जन्म मिलता है, क्योंकि चौरासी लक्ष योनियाँ हैं। और हमारे वेदों में आया अंते मति सा गति, जब प्राण निकल रहे हो जो मति होगी वही मति का पुरुष दूसरे जन्म में आएगा।
हम्म।
जैसे भरत की कथा लो, राजा भरत ने अपना परिवार छोड़ दिया, वनवास ले रहे, बच्चों का परिवार सब दे दिया, राजपाट दे दिया और तपस्या कर रहे थे। लेकिन एक हिरणी, एक शेर ने दहाड़ मंगाई, पार कर रही थी, लेकिन गर्भ अवस्था थी, उसका गर्भ गिर गया, शिशु गिर गया जल में। भरत जी ने देखा, उसे बचा लिया, क्योंकि धर्म था बचाना, हम मानव हैं, अगर कोई पशु से तो उसका धर्म बचाना, बचा लिया। लेकिन वो मृग बालक जब कुछ सियाना हुआ तो इतना प्रेम हुआ, इतना प्रेम आसक्त हो गया कि उसके बिना ना भजन पूजन मरे, कहीं खेलने चला जाए तो अरे आइए कहाँ चले गए, आइए, उसी में आसक्त रह गए। अंत में वो जब कुछ सियाना हो गया, मृगों में चला गया, तो ये इतने आसक्त हो गए कि इन्हें प्राण चले गए। तो अंत्यमति सकति दूसरे जन्म में भरत को भी जो तपस्या करते उनको मृग बनना पड़ा, क्योंकि अंत्यमति सगति। इसीलिए आजकल हम परिवार में आसक्त होते हैं, बच्चों में आसक्त हो जाते हैं, स्त्री में आसक्त हो जाते हैं, नारी में आसक्त, अंत में जो जिसमें आसक्ति जाती है वही दूसरे जन्म लेना पड़ता है। ऐसा संजोग।
मतलब आखिरी क्षणों में आसक्ति जिस चीज़ में होगी, जिस चीज़ का ध्यान होगा उसमें चल जा, लेकिन कर्मों का भी तो कुछ हिसाब रहता होगा कि कर्म क्या किए हैं।
हाँ हाँ, उसमें जाना।
मतलब मान लो आखिरी क्षणों में आसक्ति किसी चीज़ में है और उसने जीवन के <clears throat> बाकी निन्यानवे साल कुछ बढ़िया कर्म किए हैं, तो उसका भी तो हिसाब होता होगा महाराज।
हाँ, जैसे कर्म किए हैं, जैसे जड़े व्रत की कथा ले लो, मृग योनि में चले गए थे, लेकिन उन्होंने तपस्या की थी।
तो मृग योनि में भी उन्हें पूर्व जन्म का ध्यान था कि हमने तपस्या की थी, तो मृगों से अलग चलते थे, एकादशी को कुछ घास नहीं खाते थे, ऐसा वो अपना नियम चलाते थे।
अच्छा।
जब मृग योनि से संसार में दोबारा आए तो वो वो भी फिर भरत हुए और उनका नाम जड़ भरत हो गया, क्योंकि सोचते थे कि अगर हम विद्वता बना के रहेंगे तो सब लोग हमको छेड़ेंगे, तो हम संसार में भगवान का भजन नहीं कर पाएंगे, इसलिए मूर्ख की भांति फिरते थे।
हम्म।
कभी कड़ी खाने लगे, कभी नाक में बढ़ा लें, कभी ये करने लगे, वो कर लें, बोले अरे जड़ है, जड़ है, जड़ भरत है। बोले भाइयों ने कहा, बोले चिड़िया रखाओ खेत रखाओ, तो वे कहते आओ चिड़िया राम की खाओ खेत, राम को खाओ खेत, राम को खाओ खेत, माने ऐसी कथा करने लगे जिससे वो जड़ भरत कहलाए। लेकिन जब राहुगढ़ ने जड़ भरत को पकड़ लिया, पालकी में लगाया, तो उन्होंने वो भावटी का ज्ञान उपदेश दिया कि राहुगढ़ उतर के चरमस्तक हो गया।
उपाय क्या है, मतलब कि अंतिम समय में आदमी की आसक्ति, सही आसक्ति क्या होनी चाहिए, मतलब क्या उपाय है ताकि अगला जो जन्म है वो सही से मिले, या मान लो ना मोक्ष ही प्राप्त हो जाए।
बस सही है। वैसे ये बात बहुत अच्छी बात पूछी है। अंत में वो ही आसक्ति आ जाती है जो जीवन प्रेरणा में हम प्रैक्टिस करते हैं, जिसका हम अभ्यास करते हैं। अगर हमें गाली देने का अभ्यास है तो गालियाँ गाली निकलेंगी, अगर हमें भजन करने का अभ्यास है तो भजन भजन निकलेगा, अगर हमें धन दौलत का अभ्यास है, इसका पैसा लो उसका पैसा लो, तो वो ही मन में आएगा। तो जैसा हम अभ्यास अपने जीवन में करेंगे, अगर भजन का अभ्यास करेंगे तो ऐसा नहीं कि अंत में भजन ना आए, अंत में भजन आ जाएगा, परलोक समझ जाएगा। तो इसलिए आसक्ति को लिए पहले अपने को नियम बनाना चाहिए कि हमें किसकी ओर ज़्यादा मुड़ना है, माने अपने जीवन में अपनी जीवन सुधार ला करके हमें किस में आसक्ति लगाना है। संसार में जिसकी आसक्ति लगाएंगे उसी आ जाएगा, भजन में लगाए तो भजन आ जाएगा। जैसे हम लोग बीमा कराते हैं तो बीमा वाले पैसे कब देते हैं? जब एक्सीडेंट हो जाए, हैं तभी तो मिलते, दुर्घटना घट जाए तभी तो देते। लेकिन अगर जिसने प्रभु का बीमा ले लिया है, हमारे प्रभु का नाम ले लिया, उसके शरण में चला गया, तो प्रभु उसके ऊपर आने नहीं देते। जैसे भैया विभीषण के ऊपर रावण ने शक्ति मारी, लेकिन भैया विभीषण के प्रभु की शरण में आ गए थे, तो परमात्मा ने स्वयं शक्ति झेल ली थी, लेकिन अपने भक्त को, तो जो अपने भक्त के ऊपर परमात्मा के जो शरण में चला जाए वो अपने भक्त के ऊपर कोई आपत्ति नहीं आने देते, क्योंकि वो बीमा पहले ही दे देते। बीमा तो दुर्घटना बाद मिलती है, लेकिन हमारे प्रभु का जो बीमा है, राम का, जप का, रूप का, वो बीमा अगर प्रभु की शरण में हम चले जाएं तो बीमा तो वो सदैव लगा ही रहते उस जब तक। मेरा भी होता है
म- मतलब तमाम तरह की भौतिक आसक्तियों से अच्छा है कि एक आध्यात्मिक आसक्ति बनाई जाए और उस पर प्रैक्टिस की जाए, है ना।
प्रैक्टिस है। हाँ
भगवान का भजन, प्रभु का नाम और आध्यात्म आध्यात्म की ओर झुकाव।
हाँ हाँ
अब वीडियो लंबा हो रहा है, हम थोड़ा और आपसे पूछेंगे। एक धर्म को लेके ये रहता है कि धर्म क्या है, कई बार ये देखने में आता है कि जो हिंदू धर्म, जैसे sanatan dharm कहते हैं, हिंदू बाद में कहा जाने लगा, तो sanatan dharm ही धर्म है, बाकी जो धर्म है वो धर्म ना हो के समुदाय है, है? पंथ है, समुदाय है, वो धर्म नहीं है। तो वास्तविकता में धर्म क्या है और क्या धर्म एक ही है?
वैसे sanatan dharm मूल धर्म है जो भारत की संस्कृति है। भारत क्या अपने पूरे देश की, पूरे संसार की संस्कृति है sanatan dharm. और इसी sanatan dharm में जब आपत्ति आती है, घटता है, तो परमात्मा उसको फिर से बनाते हैं। सनातन जन्म से ही सारे वृक्ष निकला और वृक्ष में जो डगारें हुई है वो ही सब अलग अलग धर्म बन गए। ईसाई धर्म, मुस्लिम धर्म, ये जब सब sanatan dharm से मूल जड़ क्या है? सनातन, उसी से सारे धर्म निकले हुए हैं। जैसे एक वृक्ष में कई पत्ते हो जाते हैं, कई डगारें हो जाती हैं, ऐसा ही sanatan dharm है, इससे मूल धर्म निकले हुए हैं।
मतलब जिसे बदलना नहीं पड़ता, आदमी जन्म लेता है और फिर किसी तरह का प्रतीक या उपाय नहीं करना पड़ता है सनातन बनने के लिए।
हाँ,
और धर्मों में हम देखते हैं कि कुछ ना कुछ प्रथाएं हैं जिन जिनका पालन करना हो।
पालन करना पड़ता है।
अच्छा, एक एक चीज़ बताइए महाराज कि जो sanatan dharm या हम इस तरह की जो चर्चा कर रहे हैं, एक आध्यात्मिक चर्चा, धार्मिक चर्चा कर रहे हैं, आज की स्थिति में जो हमारी उम्र का युवा वर्ग है या जो नई जनरेशन आ रही है, तो वो सारी जनरेशन अब स्मार्टफोन में कैद है। मतलब उसके पास वो वो मानती भी नहीं है, मतलब उनके माता पिता या दादा दादी तो मानते हैं, जो नई पीढ़ी है वो ये सब नहीं मान रही है। वो या फिर किसी के कहने पे या दिखाने के लिए कभी चली गई मंदिर पे माथा टेक लिया, फिर जैसे कि तैसे। तो हमारी उम्र के लोग और जो नई जनरेशन है वो कैसे कनेक्ट करें, कैसे इन सब चीज़ों को अपने जीवन में आत्मसात करें, और जो प्रैक्टिस वाली बात हुई है कि आसक्ति हो तो <laughs> एक आध्यात्मिक आसक्ति हो, उन सब चीज़ों में कैसे रमें, तो उसके लिए एक संदेश दीजिए।
देखो, सबसे पहले आसक्ति बच्चों की माने आधुनिक की ओर ज़्यादा बढ़ रही, मोबाइल फ़ोन के लिए ज़्यादा बढ़ रही है।
हाँ,
वैसे मोबाइल फ़ोन गलत नहीं है, अच्छा है, लेकिन इसे गलत तरीके से देखा जाए तो बहुत गलत है।
हाँ, हाँ,
मोबाइल फ़ोन में ऐसे ऐसे माने आप जैसे वो डालते हैं कि जिसको देखने से जीवन का उद्धार हो जाता है, जीवन का उद्धार हो जाता है।
हाँ, हाँ,
बहुत सी कथाएं हैं, बहुत सी जगह के चलचित्र हैं जिसको देख करके मन परमात्मा में लगता है।
हम्म,
ऐसे आप लोग करते हैं तो मोबाइल बहुत अच्छा है, लेकिन उसे गलत तरीके से देखा जाए तो ये बहुत गलत है।
हम्म,
अच्छा, अब चाहिए बच्चों का संस्कार माता पिता से बनता है। अगर माता पिता अपने बच्चों पर संस्कार अच्छे डालेंगे तो वो अच्छे आगे बनेंगे। अगर माता पिता ने ही वो संस्कार बच्चों को दिए, मोबाइल दे दिया, वो दे दिया, बच्चे उसी में लगे, जब बचपन ही से वही मोबाइल देख रहे हैं तो बड़े में मोबाइल ही मानेंगे, मोबाइल ही मानेंगे। अब जैसे अपने यहाँ पढ़ाई के देखो, ए मानी एस, एस मानी गधा पढ़ाया जाता, जबकि हमारी हिंदी में क्या होता, आ, आ मानी अनार, अनार नहीं पढ़ा सकते, एस मानी गधा पढ़ा सकते। मानी जो माँ बाप ही कर रहे हैं ना, आज की संस्कृति है, आधुनिक संस्कृति की ओर ओर जा रहे हैं, तो उसकी ओर लेकर के पहले अपन लोग पढ़ने के लिए जाते हैं, हमारे बूढ़े पढ़ने जाते थे तो एक खरी पार्टी जाती थी। अब बच्चा पढ़ने जाता तो जितना सा बच्चा नहीं उतने उतने पीठ बचता लगता है। अब वो जो वजन उसको पहले से रख दिया है, उसे गधा पहले बना रहे हैं, वो आगे कैसे होशियार बन सकता है, कैसे धर्म को मानेगा, कैसे संस्कृत को मानेगा? वो तो जैसा पढ़ाया जाएगा वैसे पढ़ेगा। वैसे सबसे पहले माता पिता को चाहिए अपने बच्चों को अच्छे संस्कार दें, जिससे वो पुत्र आगे जा कर के धर्म को माने, मर्यादा को माने, परमात्मा को माने, जीवन का उद्धार हो जाए।
मतलब महाराज ने बहुत अच्छी बात कही कि शिक्षा पे काम होना चाहिए और बचपन से सबसे पहले शिक्षा कोई भी बच्चा है घर से ही प्राप्त करता है स्कूल में जाने से पहले, और माता पिता पहले से शिक्षक कहे ही जाते हैं। तो शिक्षा घर से जो बच्चों को सिखाया जाता है उस पे काम हो, संस्कारों पे काम हो। लेकिन ये हो गई बच्चों की बात। अब जो बच्चे बड़े हो चुके हैं, जो बच्चे बड़े मेरी तरह बड़े या मुझसे भी बड़े बच्चे हैं, तो जो भटक चुके हैं वो कैसे राह में मतलब लाइन में आ सकते हैं वो?
बस उनके भटकने के लिए है सिर्फ सत्संग, क्योंकि बिन सत्संग विवेक ना हुई, बिन हरि कृपा सुलभ नहीं सोई।
अच्छा।
अगर जो बच्चे भटक रहे हैं वो अगर परमात्मा धर्म की ओर जुड़ेंगे, साधु का संत करेंगे, सत्संग करेंगे, तो वो माने भटके हुए व्यक्ति भी आ जाते हैं, सही लाइन पे आ सकते हैं परमात्मा ने। लेकिन मूर्ख हृदय ना चेत, जो भटके हुए व्यक्ति वो तो सत, आ सकते सत्संग के द्वारा, लेकिन जो वास्तविक मूर्ख जनों को कुछ लेना ही देना नहीं है, तो चाहे ब्रह्मलोक गुरु चाहे ब्रह्मा जी क्यों ना लौट के आए, उनका हृदय पलटने वाला नहीं होता है।
हम्म।
क्योंकि जिन्होंने मूर्खता ही अपना ली उन्हें क्या है, जो अगर भटके हुए हैं तो भटके को तो सुधारा जा सकता है।
हम्म।
जैसे गाड़ी बिगड़ी है तो उसको तो सुधारा जा सकता है, लेकिन जो गाड़ी खराब ही हो जाए तो उसको क्या सुधार पाएगा, कोई सुधार पाएगा?
हम्म।
इसलिए जो बच्चे अगर भटके हैं वो हमसे तो यही प्रार्थना करेंगे, वही निवेदन करेंगे, सारे बच्चे सत्संग करें, ऐसी कनो साधु का संग करें, जिससे कि, क्योंकि सबसे बड़ी बात होती है अपनी मन, और मन बनता अन्न से, शुद्ध अन्न भोजन करें।
हम्म।
जैसे कुंभकर्ण सो रहा था, पवित्र मन था, रावण ने जगाया तो पवित्र मन से कह रहा जगदम्बा हरण सट, अरे तू दुष्ट मुझे जगा रहा, जगजननी की चोरी की, पवित्र मन से। लेकिन रावण ने देखा अब इसका पवित्र मन है, इसका मन उल्टा कैसे करें, बोले आप पवित्र वस्तु खिलाओ। जहाँ महसा और मदरा खिलाया तो वही कम कर गर्जे और लड़वे के लिए चल दी, मानी मन पलट गया। तो मन के द्वारा, अन्न के द्वारा मन बनता है। तो सबसे पहले हमें अन्न देखना चाहिए, हमें दूषित अन्न नहीं खाना चाहिए, जिससे कि हमारा मन पलटे। हमें स्वच्छ भोजन करना चाहिए।
लेकिन हम देखते हैं दुनिया में, भारत ही नहीं मतलब ज़्यादातर विश्व में मांसाहार का चलन बहुत है, और ख़ास तौर से समंदर किनारे जो लोग बसते हैं वो मछली पे निर्भर है।
और फिर कहा जाता है कि सात्विक भोजन, और मन जो है, मन का निग्रह, मन का नियंत्रण भोजन से होता है। तो कैसे संभव हो सकता है? मतलब हम देखते हैं कि मांसाहारी वालों की संख्या ज़्यादा हो रही है शाकाहारी की अपेक्षा।
जी तो जैसे हमारी सरकार भी मत्स्य पालन में ज़्यादा जोड़ दे रही है, मुर्गी फार्म ज़्यादा जोड़ रही है, लेकिन कभी सेव के लिए, संतरा के लिए, बगियों के लिए जोड़ दिया है? नहीं, इसके लिए नहीं दिया है। दूध के लिए ज़्यादा जोड़ दिया है? नहीं, दूध बेचो, क्रीम बनने दो, बिकने दो, उसमें और मिलावट होकर के फिर घी लौट करके खाओ, मैंने इस पर जोड़ दिया। लेकिन मत्स्य पालन में ज़्यादा जोड़ दे रही है, मछली पालन में, मुर्गी पालन में अब ज़्यादा दे रही है। जब ऐसा प्रवृत्ति सरकार ही कर रही है, आज के इंसान कर रहे हैं, तो फिर शुद्ध शाकाहारी कहाँ तक बन सकता है?
प्रयास मतलब ऊपर से होना चाहिए।
हाँ, प्रयास प्रयास ऊपर से होना चाहिए, जिससे सारे हम सब लोग शुद्ध शाकाहारी रहें, अपना जीवन अच्छी तरह यापन करें।
कोई व्यक्ति मान लो मांसाहार करता है और ईश्वर में भी श्रद्धा है, जैसे कई बार दक्षिण भारत के या बंगाल के जो ब्राह्मण हैं या बिहार के ही हैं, मतलब बिहार कहीं के भी मान लो यूपी के ही हैं, वो कई बार दावा करते हैं कि हम मांसाहार करते हैं, हम हमारे घर में खाया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ईश्वर में श्रद्धा ना हो।
नहीं तो मांसाहारी खाने से श्रद्धा से, वो श्रद्धा से नहीं होती है, क्योंकि वहाँ की जलवायु, वहाँ का वातावरण, क्योंकि अगर मांसाहार नहीं करेंगे, श्रद्धा नहीं गए तो बीमार पड़ जाएंगे, क्योंकि वहाँ की जलवायु भी तो है, वहाँ का वातावरण भी तो है, और वहाँ पर इतना भोजन पर्याप्त नहीं है कि जो अब जहाँ पर्याप्त भोजन है वहाँ मांसाहार करना बहुत गलत बात है।
हाँ। जहाँ मतलब शाकाहार के मतलब क्या बोलते हैं उपाय है, जहाँ पे व्यवस्था है, वहाँ पे मांसाहार नहीं करना चाहिए। आ, आ, मुझे लगता है मैंने आपसे कई तरह के सवाल किए हैं और जो भी बीच में दिमाग में आते जा रहे हो पूछते जा रहे हैं, और अभी तक आपने मतलब बहुत ही अच्छे सुंदर जवाब दिए हैं। और अगर कोई, अब मुझे सवाल तो नहीं सूझ रहा, अगर आपको कोई संदेश देना हो तो आप संदेश दे सकते हैं हमारे दर्शकों को।
वैसे संदेश यही है, अपना जीवन बड़े भाग से मिलता है, ये दुर्लभ है, हर समय मानव तो नहीं मिला चाहता है। हम चीटा चिटियाँ बिच्छू आदि चौरासी लक्ष योनियों गजने पर बड़े भाग से मानव तन मिला है, और मानव तन को प्राप्त करके अगर हम मुक्ति के द्वारे पर खड़े हैं, क्योंकि ये मानव तन क्या स्वर्ग नरक अपवर्ग नशेनी, स्वर्ग जाने के लिए नरक जाने के लिए नशेनी है। अगर हम इसे नीचे लगाएंगे तो कुआ खोड़िया में चले जाएंगे नशेनी को, और ऊपर लगाएंगे तो अंटालका में चले जाएंगे। अब हमको क्या करना है, इस मानव तन को अच्छे कर्म करके स्वर्ग जाना है या कुकर्म करके नरकों में जाना है। तो हम यही कहेंगे, सब संदेश यही है, बड़े भाग से मानव तन मिला है तो इसका सदुपयोग करें और भगवान का भजन करें। ऐसा नहीं है कि काम को छोड़ दें राम को भजें।
अरे गोस्वामी बाबा ने लिखा है, घर की ने घर जाते हैं, घर राखे घर जाए। माने अगर संसार के घर बना रहे हैं जीव तो ऊपर का बिगड़ रहा है, और अगर ऊपर का बिगड़ रहा है तो संसार के बिगड़ रहे हैं, क्यों काम नहीं करेगा तो भूखों मर जाएगा। तो घर की ने घर जाते हैं और घर राखे घर जाए, ऊपर का नीचे बिगड़ रहा है। तो किसी ने कहा बाबा अब जीव क्या करे, जीव तो बीच में फंसा है। तो गोस्वामी बाबा ने बड़ी सुंदर एक लिखी, बोले तुलसी घर वन बीच में रहो अवधपुर छाए। बोले घर और वन के बीच अवध बना लो। अवध का अर्थ है आमानी नहीं बध, अपने शरीर से जानते हुए किसी का बध ना करो। या अवध का दूसरा नाम है अयोध्या। अयोध्या का अर्थ आमानी नहीं युद्ध, अपने शरीर से झगड़ा ना करो, क्योंकि हम लेके कुछ नहीं आए हैं, ना लेके जाना है, लेकिन एक एक बीता जमीन पर अदालतें पड़ी हैं, ऐसी युद्ध नहीं करना चाहिए। और जहाँ अयोध्या हम बना लेंगे, अपने हृदय को अवध बना, बना लेंगे, तो जहाँ अवध तहाँ राम निवासु, परमात्मा का वास हो जाएगा। तो ये भी घर बना लाएगा, वो भी घर बना रहेगा। बस ऐसा बना रहे। Thank you, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपके चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आपको, आपने जो है बहुत सुंदर वार्तालाप हमारे साथ की और बहुत अच्छा एक अनमोल ज्ञान जो है इन सवालों जवाबों के माध्यम से दिया। हमारे दर्शकों को हम कहेंगे कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और अगर आपकी कोई राय, राय या प्रतिक्रिया है तो कमेंट सेक्शन में लिखें, और अगर कोई सवाल है तो लिखें। हम कोशिश करेंगे फिर से कभी महाराज जी से संपर्क होगा तो उनसे जवाब लेने की कोशिश करेंगे। और वीडियो को लाइक करें, खूब शेयर करें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय राम जी की। बहुत बहुत धन्यवाद महाराज।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।